Hello guys, ये हमारा Modified Flappy Bird series का Part 6 है। पिछले पार्ट में हमने देखा था कि हमने स्टेट्स बनाई थी, तीन state, get ready state, game state और गेम ऑफ स्टेट। जैसे ही मैं गेट रेडी स्टेट पे क्लिक करता हूँ मैं गेम स्टेट पे आता हूँ और मेरे ग्राउंड मूव करने लग जाता है। और जैसे ही मैं गेम ओवर स्टेट पे क्लिक करूँगा तो मेरा अगेन मैं गेट रेडी स्टेट पे आ जाऊँ। आज हमने देखना है कि जो हमारी ओरिजिनल गेम है इसमें जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ हम गेम स्टेट पे आते हैं तो बर्ड जो है वो ऊपर से नीचे आ रहा है और जैसे ही मैं उस पर क्लिक कर रहा हूँ तो बर्ड है कुछ सर्टेन अमाउंट पे ऊपर को जा रहा है। तो हमने यही देखना है कि आज हम ये कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं, कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। तो जो हमारा कॉन्सेप्ट है कि हम बर्ड ऑब्जेक्ट में तीन स्टेट्स लेंगे। पहला होगा स्पीड, दूसरा होगा जंप और तीसरा होगा हमारे पास ग्रेविटी। हमारे पास क्या है, एक बर्ड है, ठीक है। बर्ड की क्या है, बर्ड को हमने वाई एक्सिस पे, बर्ड को हमने वाई एक्सिस पे टॉप टू बॉटम मूव करवाना है। अब ये सवाल उठता है इसको कैसे करना है। तो अगर हम वाई एक्सिस को इंक्रीमेंट करते रहें, मतलब वाई एक्सिस की वैल्यू को अगर हम इंक्रीमेंट करें तो वो टॉप से बॉटम की ओर मूव करेगा। और वो जो इंक्रीमेंट करना है वो हमने कुछ सर्टेन वैल्यू यहाँ ले रखी है जो कि हम ग्रेविटी की यूज़ करेंगे। 0.20 से वो वैल्यू इंक्रीमेंट करते रहेंगे तो बर्ड हमारी टॉप टू बॉटम आते रहेगी, ठीक है। और जैसे ही मैं गेम स्टेट में हूँ और जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ स्क्रीन के ऊपर तो कुछ सर्टेन अमाउंट पे वो ऊपर जानी चाहिए वैल्यू। तो उसके लिए हमने यूज़ क्या करा है, जंप, कि जैसे ही मैं क्लिक करूँ स्क्रीन पर तो क्या होना चाहिए, मैं जाना चाहिए बॉट, मुझे जाना है बॉटम टू टॉप। तो बॉटम टू टॉप क्या होगा, मेरी बर्ड जो है वो नीचे से ऊपर जाएगी और जैसे ही ऊपर जाएगी तो ये, तो हम क्या करेंगे, वाई एक्सिस की वैल्यू को डिक्रीमेंट करेंगे, ठीक है। और कितने से डिक्रीमेंट करेंगे, 4.6 से, कि मतलब जैसे मैं क्लिक करूँ वो 4.6 से डिक्रीमेंट हो जाए। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, इसका कोड लिखते हैं। तो हम सबलाइम टेक्स्ट एडिटर पे आ गए हैं। हमने ये, ये बनाया हुआ था, क्या नाम है, बर्ड ऑब्जेक्ट बनाया था। अब नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, अपडेट function में ही हम आगे कंटिन्यू करेंगे। यहाँ लिख देते हैं ग्रेविटी, लिख देते हैं ग्रेविटी, ठीक है। अब सबसे पहले क्या करना है, मुझे उसको टॉप से बॉटम की ओर मूव करवाना है। तो हमने वहाँ पे तीन प्रॉपर्टीज़ डिस्क्राइब करी थी। तो सबसे पहले थी स्पीड, स्पीड को मैंने वैल्यू दी थी 0। Then हमारे पास थी ग्रेविटी, ग्रेविटी को वैल्यू दी थी 0.20। Then हमारे पास था जंप, जंप की हमने वैल्यू दी थी क्या, 4.6, ठीक है। और उसके बाद एंड में semicolon, sorry colon, comma, sorry colon कह रहा हूँ, कॉमा, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ क्या करना है, ग्रेविटी ये जो हमने कमेंट करा है इसके नीचे हमने क्या करना है, this dot Y, मतलब जो हमारा वाई एक्सिस है, which is equal to this dot Y plus plus this dot speed.
ठीक है, मतलब मैं क्या कह रहा हूँ, जो एक सेकेंड, हाँ, जो मेरा वाई एक्सिस है उसमें आप क्या स्टोर करवा दो, वाई एक्सिस की जितनी भी पोजीशन है प्लस स्पीड, मेरी जितनी भी स्पीड है, अभी स्पीड कितनी है, ज़ीरो। ठीक है, अब मुझे स्पीड में ग्रेविटी को ऐड करना है, तो अब मैं क्या करूँगा, this dot S P W, this dot speed which is equal to this dot speed, this dot speed plus this dot gravity. तो अब ये लाइन लिखने से क्या हुआ, देखो दिस डॉट स्पीड में मैंने क्या स्टोर करवाना है, दिस डॉट स्पीड, मतलब कि जो मेरी दिस डॉट स्पीड की वैल्यू कितनी है, दिस डॉट स्पीड की value zero, zero plus this dot gravity कितना हो गया, zero point two zero, zero plus zero point two zero. तो दिस डॉट स्पीड में क्या स्टोर हुआ, ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो। जब वो अगली बार फिर से अपडेट function कॉल होगा तो वाई एक्सिस की जितनी भी पोजीशन है, सपोज करो अभी कहाँ है, हाँ वन फिफ्टी पोजीशन है टॉप से, तो one fifty plus zero point two zero जो कि हमारी स्पीड थी, तो क्या हो जाएगा वन फिफ्टी पॉइंट टू ज़ीरो। तो वाई एक्सिस से ये वन फिफ्टी पॉइंट टू ज़ीरो नीचे आ जाएगा। ऐसे इसमें क्या होगा, zero point two zero, zero point two zero add add होता रहेगा और ये नीचे आता रहेगा, क्योंकि ये कॉल तो एक सेकंड में कितनी बार हो रहा है, रिक्वेस्ट एनिमेशन फ्रेम के थ्रू बार बार कॉल हो रहा है। एवरेज हमने एवरेज हमने करा था फिफ्टी बार, सपोज करते हैं कि फिफ्टी बार कॉल हो रहा है, तो ये पचास बार ऐसे रिपीट होगा, तो पचास बार ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो वैल्यू से वाई एक्सिस इंक्रीमेंट होगा। अगर हम अब जाके देखते हैं अपनी स्क्रीन पे, तो जैसे ही मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा, ये देख रहे हो जो मेरी बर्ड है वो टॉप से बॉटम जा रही है और नीचे जाई जा रही है। अब मुझे इसको भी रोकना है, और जब मैं गेट रेडी पे क्लिक करता हूँ तब जानी चाहिए, बट वो पहले ही जा रही है। तो अब पहले इसको सोल्यूशन देखते हैं, इसका सोल्यूशन क्या है। इसका सोल्यूशन है यहाँ पे सिंपली एक इफ़ स्टेटमेंट लगा देनी है आपने। इफ़, इफ़ क्या कह रहा हूँ, स्टेट डॉट करंट, अगर जो मेरी करंट स्टेट है which is equal to state dot get ready state, ठीक है, अगर मेरी जो करंट स्टेट है वो गेट रेडी स्टेट है तो आपने क्या करना है, दिस डॉट वाई, मतलब जो वाई एक्सिस की पोजीशन है उसको वन फिफ्टी ही रखना है। एल्स, फिर हम एल्स लगाएंगे, एल्स में ये रखेंगे, नहीं तो मतलब अगर गेट रेडी स्टेट के अलावा कोई स्टेट आती है, मतलब गेम स्टेट में है अगर हम, तो आपने इसको मूव करवाना है। अब हम जाके अगर रिफ़्रेश करें और देखें तो देख रहे हो ये एक ही पोजीशन पे फिक्स्ड है, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये नीचे जा रहा है, एक पोजीशन पे फिक्स है और जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये नीचे आ रहा है। अब मुझे क्या करना है, कोलिजन डिटेक्ट करना है कि जब जो मेरा बर्ड है वो नीचे ग्राउंड से टकराए, नहीं उससे पहले मैं वो कर लेता हूँ, उससे पहले हम क्या करते हैं बर्ड को फ्लैप करवा लेते हैं। तो हमने ये मूव function बनाया था पिछली बार, ठीक है, कि हम ऊपर आए थे जब स्टेट्स में, एक सेकेंड, हाँ, जैसे हम गेम स्टेट में होंगे तो हमारा बर्ड डॉट मूव function काम करेगा। तो हम मूव function पे आएंगे। मूव function पे हमने क्या करना है, यहाँ पे हम लिखेंगे दिस डॉट स्पीड, जो भी मेरी स्पीड है उसको आप क्या कर दो, नेगेटिव का साइन दिस डॉट जंप। मतलब अब जो मेरी स्पीड है दिस डॉट जंप कितनी है, 4.6, जहाँ पे भी हूँ मैं, जिस भी पोजीशन पे बर्ड जैसे नीचे नीचे आ रही है, जैसे मैं क्लिक करूँ तो उस पर क्या होना चाहिए, दिस डॉट जंप, वो भी नेगेटिव वाला, मतलब नेगेटिव 4.6 आ जाना चाहिए। तो वाई एक्सिस की हमारी जो भी पोजीशन होगी उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, जैसे मैं क्लिक करूँगा तो माइनस फोर पॉइंट सिक्स, जैसे वाई एक्सिस है अगर वो टॉप से बॉटम आ रहा है तो उसकी पॉजिटिव वैल्यू होती है। अगर हमने किसी भी ऑब्जेक्ट को टॉप से बॉटम लाना है तो उसकी पॉजिटिव वैल्यू होगी, अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को बॉटम टू टॉप लेके जाना है तो उसकी नेगेटिव वैल्यू होगी। इसीलिए हमने यहाँ पे नेगेटिव साइन लगाया, नेगेटिव दिस डॉट जंप। यहाँ पे जंप को मतलब 4.6 वैल्यू से उसको ऊपर की ओर धकेल देगा, ठीक है। अगर हम कंट्रोल एस करते हैं और वापस से जाते हैं उस पर, तो जैसे ही मैंने क्या कहते हैं क्लिक करा, गेम स्टार्ट हुई, मैं क्लिक कर रहा हूँ, ये देख रहे हो मैं क्लिक कर रहा हूँ तो बर्ड मेरी फ्लैप कर रही है, और जैसे ही छोड़ दिया तो नीचे चली गई पूरी, ठीक है। अब मुझे उसका कोलिजन डिटेक्ट करना है कि ग्राउंड पे जैसे ही ये ग्राउंड पे जाके क्लिक होए, मतलब जैसे ही ग्राउंड पे जाए ये बर्ड रुक जाए और ये फ्लैपिंग करना भी बंद कर दे। तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए हम इसी के नीचे आएंगे, एल्स के नीचे, ठीक है। एक और कंडीशन लगाएंगे इफ़, और इसमें लिखेंगे दिस डॉट वाई, मतलब जो बर्ड का जो भी वाई एक्सिस है plus this dot height divided by two is greater than equal to, is greater than equal to जो भी मेरी कैनवस की हाइट है, canvas dot height minus ground dot height, जो भी मेरी कैनवस की हाइट है माइनस ग्राउंड डॉट हाइट। ये अभी समझाऊंगा पूरा अच्छी तरह क्या करा है। ये जैसे ही कंडीशन मेरी ट्रू होती है तो आपने क्या करना है, speed, sorry this dot speed को क्या कर देना है, वैल्यू ज़ीरो कर देनी है, ठीक है। दिस डॉट स्पीड की वैल्यू ज़ीरो कर देनी है। अब पहले देखते हैं काम कर रहा है नहीं कर रहा। जैसे ही गया नीचे आ रहा है, ये आ रहा है, हाँ, यहाँ पे आके बर्ड ये रुक गया और इसकी स्पीड जो है वो ज़ीरो हो गई है, ठीक है। अब इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं, कॉन्सेप्ट क्या है। ये मैंने लाइन लिखी है, this dot y plus this dot height divided by two greater than equal to canvas dot height minus ground dot height, ठीक है।
अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि हमारे पास जो बर्ड है ये उसका वाई एक्सिस है, ठीक है, एंड इस बर्ड की अपनी कुछ हाइट है, बर्ड की अपनी हाइट है। मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, this dot height divided by two. This dot height मतलब जो बर्ड की जितनी भी हाइट है, बर्ड की हाइट है छब्बीस, तो छब्बीस डिवाइडेड बाय टू तो हमारे पास कितने आएगी वैल्यू, थर्टीन, थर्टीन आएगी। अब ये देखो दिस डॉट वाई मतलब वाई एक्सिस से उसकी पोजीशन जितनी भी है उसमें ऐड कर दो this dot height divided by two, मतलब थर्टीन उसमें ऐड कर दो। अगर ये पूरा छब्बीस है तो थर्टीन इसमें और ऐड कर दो। तो अभी किस लोकेशन की बात कर रहा है, इस मतलब बर्ड की सेंटर की लोकेशन की बात कर रहे हैं हम, इस पूरी लाइन का, इस मतलब हाफ ग्रेटर देन से पहले की जितना भी मैंने कुछ लिखा है उसका मतलब ये है कि मैं इस सेंटर पॉइंट की बात कर रहा हूँ, बर्ड के सेंटर पे, ठीक है। अगर तो ये है ग्रेटर देन इक्वल टू किस चीज़ के, canvas dot height minus ground dot height. अब क्या है, बर्ड हमारी ऊपर से नीचे आ रही है, बार बार ऊपर से नीचे आई जा रही है, ठीक है, जैसे हम गेम स्टेट के अंदर है, और हमारे पास एक ग्राउंड है, ग्राउंड की वैल्यू है। अब इसके बाद मैंने क्या लिखा है, कैनवस की जितनी भी हाइट है, कैनवस की, ये पूरा कैनवस है हमारा, इसकी ये कैनवस है, इसकी जितनी भी हाइट है, और ये हमारे पास क्या है, ग्राउंड की हाइट है। कैनवस की हाइट में से अपने ग्राउंड की हाइट माइनस कर दूंगा तो मेरे पास ये वाला पॉइंट आएगा, ये पॉइंट आ गया। अगर ये वाला जो बर्ड का सेंटर वाला पॉइंट है ये ग्रेटर देन है equal to canvas dot height dot canvas dot height minus ground dot height के, अगर ग्रेटर देन है या फिर वो इक्वल है तो आपने क्या करना है, बर्ड को वहीं रोक देना है। तो उसके बाद क्या होगा, बर्ड मतलब इसी पोजीशन पे आके रुक जाएगा। तभी आप वहाँ पे देख रहे होंगे कि एक सेकेंड, हाँ, तभी आप यहाँ पे देख यहाँ पे देख रहे होंगे जैसे मैं क्लिक करता हूँ नीचे आता हूँ तो बर्ड आधा मतलब आधा ज़मीन में गड़ा हुआ है, ये देख रहे हो हाफ, क्योंकि उसका सेंटर पॉइंट क्या था, हाफ, ठीक है। बट हमें ये नहीं चाहिए, हमें हाफ नहीं रखना, क्योंकि सपोज करो कोई बर्ड ऊपर से नीचे गिरता भी है तो ग्राउंड के अंदर तो नहीं धंस जाएगा ना, इतना भी कमज़ोर नहीं है ग्राउंड, ग्राउंड के ऊपर रहेगा। तो अब इसको कैसे करना है, इसको सेट कैसे करना है कि जब ये नीचे आए तो ग्राउंड के ऊपर गिरा रहे, ना कि ग्राउंड के अंदर आ जाए। तो इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं क्या है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमने बर्ड को सेंटर में लेके आना है, ठीक है। अब सवाल है कि how to centre the bird, ठीक है। ये मेरे पास बर्ड है, ये बर्ड की एक्स एक्सिस है, ये बर्ड का वाई एक्सिस है, ठीक है। अब जो मेरे पास एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है ना, बर्ड के एक्स एक्सिस जो वाई एक्सिस है वो बर्ड के एंड पॉइंट पे ख़त्म हो रहा है। एक्स एक्सिस यहाँ से शुरू होकर यहाँ ख़त्म हो रहा है, वाई एक्सिस यहाँ से शुरू होकर यहाँ ख़त्म हो रहा है।
अब मुझे करना क्या है, अब मुझे इसकी जो एक्स एक्सिस है ना उसकी पोजीशन को चेंज करना है। अब एक्स एक्सिस की जगह मैं अगर लिख दूँ this dot x minus this dot width, जितनी इसकी बर्ड की विड्थ है डिवाइडेड बाय टू। बर्ड की अपनी कुछ विड्थ है, हाँ जी है। अब देखते हैं दिस डॉट एक्स मतलब यहाँ से यहाँ तक एक्स एक्सिस तक ये बात कर रहा है। दिस डॉट एक्स मतलब एक्स एक्सिस की जितनी भी पोजीशन है उसमें माइनस कर दो, क्या कर दो, विड्थ डिवाइडेड बाय टू। बर्ड की जितनी भी विड्थ है, पूरी जितनी भी विड्थ है उसमें डिवाइड कर दो टू से, मतलब ये सेंटर वाले पॉइंट की बात कर रहा है, उसको माइनस कर दो। तो क्या होगा, जैसे ही मैं ये माइनस करूँगा तो जो मेरी बर्ड है, अब जो एक्स एक्सिस की पोजीशन है वो मेरा एक्स एक्सिस ख़त्म कहाँ पे होगा, बर्ड की सेंटर में, ठीक है। बर्ड की जितनी भी विड्थ होएगी उसको हम डिवाइडेड बाय टू कर देंगे, तो क्या होगा, जो एक्स एक्सिस है ना वो मेरा सेंटर में आके ख़त्म होगा। सिमिलरली अगर हमने बर्ड के वाई एक्सिस पोजीशन से वाई एक्सिस को सेंटर में ख़त्म करना है तो हम लिखेंगे this dot y minus this dot height divided by two. अब बर्ड की अपनी कुछ हाइट भी है, ठीक है। अब दिस डॉट वाई मतलब ये वाई एक्सिस है minus this dot height divided by two. अब बर्ड की जितनी भी हाइट है, बर्ड की हाइट थी I think twenty six, twenty six pixel height है, डिवाइडेड बाय टू मतलब थर्टीन। वाई एक्सिस में से माइनस कर दो आप तेरह पिक्सल और, तो बर्ड क्या होगा, ये बर्ड ऊपर की तरफ जाएगा तेरह पिक्सल, और वाई एक्सिस जो है अब जो मेरा ख़त्म होगा वो यहाँ पे ख़त्म होएगा सेंटर में। तो बर्ड इससे क्या होगा, बिल्कुल हमारा एग्जैक्टली सेंटर में आ जाएगा, सेंटर में आ गया बर्ड। अब हमने पिछली बार जो लिखा था, पिछली स्लाइड में देखा था, मैंने लिखा था this dot this dot y plus this dot height divided by two, अगर वो ग्रेटर देन है equal to canvas dot height के, canvas dot height minus ground dot height के। तो अब देखते हैं इस लाइन का क्या मतलब बैठ रहा है इस पर, ठीक है। ये बर्ड है, ये मेरा एक्स एक्सिस बिल्कुल सेंटर में ख़त्म हो रहा है, ये वाई एक्सिस बिल्कुल सेंटर में ख़त्म हो रहा है। इस बर्ड की अपनी कुछ हाइट है, ठीक है। अब देखते हैं y axis this dot y, ये वाई एक्सिस, वाई एक्सिस की जो भी पोजीशन है, मतलब यहाँ पे जो ख़त्म हो रहा है पूरा y axis plus this dot height, height उसकी कितनी थी छब्बीस डिवाइडेड बाई टू तेरह, उसमें तेरह पिक्सल और ऐड कर दो तो ये मेरा वाई एक्सिस यहाँ ख़त्म हो रहा है, इसमें तेरह पिक्सल और ऐड करा, मतलब इतना पोर्शन और ऐड कर दिया। तो अब जो मेरा एंडिंग पॉइंट है वो एंडिंग पॉइंट पहले क्या था, पहले था बर्ड का सेंटर एंडिंग पॉइंट, अब मेरा जो एंडिंग पॉइंट आएगा वो आएगा बर्ड का बॉटम, बर्ड की जो बॉटम होएगी वो मेरा एंडिंग पॉइंट होगा। तो बेसिकली ये मेरा एंडिंग पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। अब इसको जाके कोड करते हैं।
तो हमने जो बर्ड को ड्रॉ करा था यहाँ करा था, ये बर्ड का सोर्स का एक्स एक्सिस, सोर्स का वाई एक्सिस, ठीक है, ये बर्ड की विड्थ, ये हाइट। अब ये डेस्टिनेशन का एक्स एक्सिस है ना, यहाँ पे हमने क्या करना है, this dot x, this dot x लिखा माइनस दिस डॉट जितनी उसकी विड्थ है डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। जैसे ही मैं ये लिखता हूँ, सेव करता हूँ, ये देखना ये बर्ड थोड़ी पीछे को आ गई है, ठीक है। अभी इसकी लोकेशन देखना है, थोड़ी सी ऊपर को आ जाएगी वाई एक्सिस से। This dot y minus this dot height divided by two, this dot height divided by two, इसे लिखते ही क्या होगा, ये देखना जो वाई एक्सिस से है वो थोड़ी ऊपर को चली जाएगी, ठीक है, थोड़ी सी ऊपर को चली गई वाई। अब बिल्कुल बर्ड हमारी सेंटर में आ गई है। अब अगर हम वो करें, इसको रिफ्रेश करें और इसको जैसे मैं क्लिक करता हूँ गेट ए गेम स्टेट आया, देख रहे हो ये बर्ड एग्जैक्टली ग्राउंड के ऊपर सेट हो गया है, ठीक है। अब पता है क्या हो रहा है, बर्ड आ गया है, ठीक है, हमने स्पीड भी रोक दी, ये भी सब ठीक है, बट जो बर्ड है इसके पंख अभी भी फ्लैप कर रहे हैं। तो आप एक बार ना वीडियो पॉज करके सोचना कि फ्लैपिंग हम कैसे रोक सकते हैं। ज़रा से दो वर्ड की लाइन है, बस दो वर्ड लिखने हैं हमने सिंपली, ठीक है। आप सोचना है एक बार। अब इसमें हमने करना क्या है, क्या हो रहा है, एनिमेशन जो हो रही है उसमें हमारे फ्रेम चेंज हो रहे हैं। सिंपली अगर हम फ्रेम को सेट कर दें अब यहाँ पे this dot frame which is equal to zero, zero set कर देंगे तो फ्रेम हमारे एक ही फ्रेम रहेगा, तो एक ही फ्रेम रहेगा तो ये फ्लैपिंग बंद हो जाएगी। अब देखते हैं फ्लैपिंग बंद हुई या नहीं, ठीक है। ये ये हमारे आगे गेट रेडी स्टेट, मैंने क्लिक करा, मैं क्लिक कर रहा हूँ, बर्ड मेरी फ्लैप भी करी है फोर पॉइंट सिक्स से, ठीक है। जैसे ही मैं नीचे आया आया ये काम नहीं किया, लेट्स सी क्या गड़बड़ करी हमने। दिस डॉ, अच्छा सॉरी मैंने मूव पे लिख दिया, सॉरी सॉरी, यहाँ पे लिखना है आपको this dot frame which is equal to zero, ठीक है। अपडेट function के अंदर लिखना था, मूव के अंदर नहीं। तो गेट रेडी स्टेट में क्लिक करा, गेम स्टेट में आ रहा है, फ्लैप भी कर रहे हैं, जैसे ही नीचे गए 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 और ये देखो बर्ड रुक गई, ठीक है। अब जैसे ही ये बर्ड रुक गई है, अब मुझे क्या करना है कि बर्ड जब रुक जाए तो एकदम से क्या हो, गेम ओवर का मैसेज अपीयर हो जाए, जैसा होता है कि बर्ड नीचे टकराई और गेम ओवर का मैसेज अपीयर हो जाए। तो गेम ओवर का मैसेज हम कैसे अपीयर करेंगे, वापस से उसमें आए कोड में, यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना, सिंपल सा है, आपने सिंपल लिखना है स्टेट डॉट करंट को आप क्या कर दो, स्टेट डॉट गेम ओवर। मतलब जैसे ही, क्योंकि सीक्वेंस में चलता है ना रिकॉर्ड, तो जैसे ही स्पीड ज़ीरो करेगा, फ्रेम ज़ीरो करेगा, उसके बाद क्या करेगा, करंट स्टेट को गेम ओवर स्टेट कर देगा और जो हमारा गेम ओवर मैसेज है वो अपीयर हो जाएगा स्क्रीन पे। देखते हैं, गेट रेडी से गेम स्टेट पे आए, फ्लैप भी कर रहा है, नीचे भी आ रहा है, सब कुछ। जैसे ही आए गेम ग्राउंड भी रुक गया और हम गेम ओवर स्टेट पे भी आ गए। जैसे ही मैं दोबारा क्लिक करूँगा तो फिर से हम गेट रेडी स्टेट पे आ गए, ठीक है। फ्लैप कर रहा है, फिर से नीचे गए, गेम ओवर स्टेट पे आ गए, ठीक है। सो, आज की वीडियो में हमने इतना ही देखना था। आप अपने हिसाब से इसकी सेटिंग भी चेंज कर सकते हो। सपोज करो मैं ग्रेविटी को कर देता हूँ वन, तो देखना कितनी स्पीड में नीचे आएगा, उड़ता हुआ आएगा नीचे, ये देख रहे हो कितनी स्पीड से आ रहा है ये नीचे, क्योंकि हमने ग्रेविटी को इतना तेज़ कर दिया है, मतलब उसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा बढ़ा दी है कि एकदम से, क्योंकि एक सेकंड में कितनी बार कॉल हो रहा है, पचास बार कॉल हो रहा है, तो मैंने उसकी वैल्यू ही वन सेट कर दी, पचास पिक्सल एक सेकंड में पटाख से नीचे आ रहा है, ठीक है। तो ग्रेविटी को हम उतना ही रहने देंगे, ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो। आप जंप भी सेट कर सकते हो अपने हिसाब से जितना आपको सेट लग रहा है। इसकी वैल्यू आप अगर टेन कर दोगे फोर पॉइंट सिक्स से, तो ये आ रहा है फ्लैप, ये देखो इतनी ऊपर फ्लैप कर रहा है, स्लो मोशन लग रहा है थोड़ा सा, ठीक है। ये अपने अकॉर्डिंगली सेट कर लेना, इसकी वैल्यू जो करनी है, फोर पॉइंट सिक्स ही रहने दूँगा, ठीक है। और बस। सो गाइज इस वीडियो में हमने इतना ही देखना था। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हम ऑब्जेक्ट्स को कैसे ला सकते हैं, पाइप्स को राइट टू लेफ्ट कैसे लाएंगे, फिर उसके बाद बॉल को देखेंगे, ठीक है, एंड फर्दर फिर कुछ और फंक्शनैलिटी देखेंगे। तो टिल देन थैंक यू. अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।